बाबूलाल मरांडी, झारखंड की राजनीति, झारखंड के लोगों के बीच और देश दुनिया में किसी पहचान की मोहताज नहीं। झारखंड के पहले मुख्यमंत्री रहे बाबूलाल मरांडी की कामों की चर्चा तो होती ही है, इसके साथ ही उनके कामों के सराहना भी हर किसी के जुबां पर चढ़ा रहता है। तो आइए बाबूलाल मरांडी की जीवन पर जरा गौर करते हैं। बाबूलाल मरांडी का जन्म 11 जनवरी उन्नीस को झारखंड के कोडिया बैंक गांव में हुआ। बाबूलाल मरांडी ने अपनी शिक्षा गांव से प्राप्त की। उसके बाद गिरिडीह कॉलेज में दाखिला लिया, जहां से उन्हें इंटरमीडिएट और स्नातक की पढ़ाई पूरी की। वो कॉलेज में पढ़ाई के दौरान आरएसएस से जुड़ गए। आरएसएस से पूरी तरह जुड़ने से पहले मरांडी ने गांव के स्कूल में कुछ सालों तक कार्य किया। इसके बाद वो संघ परिवार से जुड़ गए। उन्हें झारखंड क्षेत्र के विश्व हिंदू परिषद का संगठन सचिव बनाया गया। उन्नीस सौ इक्यानवे में मरांडी भाजपा के टिकट पर दुमका लोकसभा सीट से चुनाव लड़े, लेकिन हार गए। उन्नीस सौ छियानवे में वो फिर से शिबू सोरेन से हारे। इसके बाद बीजेपी ने उन्नीस में उन्हें विधानसभा चुनाव के दौरान झारखंड बीजेपी का अध्यक्ष बनाया। पार्टी ने उनके नेतृत्व में झारखंड क्षेत्र की 14 लोकसभा सीटों में से 12 पर कब्जा किया। उन्नीस के चुनाव में उन्होंने शिबू सोरेन को संथाल से हराकर चुनाव जीता था, जिसके बाद एनडीए की सरकार में बिहार के चार सांसदों को कैबिनेट में जगह दी गई। 2000 में बिहार से अलग होकर झारखंड राज्य बनाने के बाद एनडीए के नेतृत्व में बाबूलाल मरांडी ने राज्य की पहली सरकार बनाई। उस समय के राजनीतिक विशेषज्ञों के अनुसार मरांडी राज्य को बेहतर तरीके से विकसित कर सकते थे। राज्य की सड़कों, औद्योगिक क्षेत्र तथा रांची को ग्रेटर रांची बना सकते थे, लेकिन मरांडी उनके इस विश्वास को कम समय में पूरा नहीं कर सके और उन्हें जदयू के हस्तक्षेप के बाद सत्ता छोड़ अर्जुन मुंडा को सत्ता सौंपनी पड़ी थी। उसके बाद उन्होंने राज्य के एनडीए को विस्तार देने का कार्य किया। 2004 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने कोडरमा सीट से चुनाव जीता, जबकि अन्य उम्मीदवार हार गए। बाबूलाल मरांडी ने 2006 में कोडरमा सीट सहित बीजेपी की सदस्यता से भी इस्तीफा देकर झारखंड विकास मोर्चा नाम से नई राजनीतिक पार्टी बनाई। बीजेपी के पांच विधायक भी भाजपा छोड़कर इसमें शामिल हो गए। इसके बाद कोडरमा उपचुनाव में वो बिना किसी विरोध के चुन लिए गए। साल 2009 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने अपनी पार्टी की ओर से कोडरमा सीट से चुनाव लड़कर बड़ी जीत हासिल की।